नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं शुभे आपके साथ। एक तरफ जहां विपक्ष लगातार अब अपनी समीक्षा करते नजर आ रहा है, नई नई रणनीति बनाते नजर आ रहा है, किसान आंदोलन को तरजीह उन्होंने दी है, लेकिन इन सब के बीच अपराध के मामले पर भी वो लगातार एक्टिव नजर आ रहे हैं, क्योंकि bihar में लगातार अपराध का ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है और इसको लेकर विपक्ष लगातार निशानी साध रहा है। इससे पहले भी अगर हम rjd के ऑफिशियल Twitter हैंडल को खंगालें तो ये साफ तौर पर नजर आता है कि किस तरीके से आपराधिक घटनाओं की चर्चा करते हुए लगातार नीतीश कुमार को वो घेरते नजर आते हैं। इसी कड़ी में एक बार फिर से राजद की ओर से ट्वीट किया गया है और ये तक कह दिया गया है कि नीतीश कुमार जनादेश के चोर हैं। वो जब तक अगले दिन के अखबार को अपराधों की खबर से रंग नहीं देते तब तक उन्हें रात में नींद नहीं आती। इसके अलावा rjd की ओर से क्या कुछ लिखा गया है, सबसे पहले वो देखिए। राष्ट्रीय जनता दल ने अपने Twitter हैंडल से एक ट्वीट करते हुए ये लिखा है कि जब तक जनादेश चोर CM at the rate Nitish Kumar अगले दिन के अखबार को अपने सरकार के निकम्मेपन से बलात्कार, हत्या, लूटपाट कांडों की खबरों के लाल रंग से रंग नहीं देते हैं, उन्हें नींद नहीं आती है। इसके साथ साथ उन्होंने जो अखबारों में छपी खबरें हैं उसका जिक्र किया है। सबसे पहले जो अपराध की घटना की चर्चा उनके द्वारा की गई है वो ये है कि धनरुआ में लुटेरों ने नमक लदा ट्रैक्टर लूटा। दूसरी खबर जो है वो ये है कि दुस्साहस बंधन बैंक कर्मी से दिन दहाड़े तैंतीस हजार की लूट, दुकानदार को घर से बुलाकर गोली मारी। चौथी खबर की बात करें तो मधुबनी में पत्नी व पुत्री पर तेजाब फेंका गया, दोनों की हालत गंभीर। तो एक तरफ जहां rjd ने सारे अपराधों का जिक्र करते हुए ये दिखाने की कोशिश की है कि किस तरीके से bihar सरकार में अपराध बढ़ता ही जा रहा है, अपराध का बोलबाला नजर आ रहा है, तो दूसरी ओर उन्होंने नीतीश कुमार को जनादेश का चोर तो ठहरा ही दिया और साथ ही साथ ये तक कह दिया कि वो निकम्मे हैं, उनसे कुछ भी नहीं होता। लगातार अपराध, हत्या और लूट की घटनाएं अखबारों में आती है और जब तक आ नहीं जाती तब तक उन्हें नींद नहीं आती है। तो एक बार फिर से विपक्ष ने आपराधिक मामलों को लेकर नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। हालांकि एक तरफ जहां नीतीश कुमार हाई लेवल की मीटिंग कर रहे हैं, रात की गश्ती को बढ़ा रहे हैं, उन सब से कुछ भी नहीं हो रहा। लगातार अपराध बेकाबू होते जा रहे हैं, अपराधी बेकाबू हैं, बेलगाम हैं, गुंडागर्दी अपने चरम पर है और ऐसे में विपक्ष को एक बड़ा मुद्दा मिल गया है। लगातार वो नीतीश कुमार को इस मुद्दे पर घेरते नजर आ रहे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।